नमस्कार दोस्तों, आज मैं आप सबके लिए लाई हूँ आम के इस मौसम में kacche aam ki chutney की रेसिपी, जो कि तीखी, मीठी, खट्टी लगती है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। और आप जब इसको बनाओगे ना, चटकारे ले लेकर खाओगे। मुश्किल से 10 मिनट लगेंगे इसको बनाने में और झटपट तैयार हो जाती है ये बनकर। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पर मैंने कच्ची कैरियाँ ली हैं चार पाँच और इनको धो लिया है, धोकर छिलके निकाल लिए हैं और अब हम इसके बीज को भी बाहर निकाल लेंगे। तो ये फट गया था आम, क्योंकि हमारे घर के सामने जो पेड़ है ना, उसी में से गिरा था। तो फ्रेंड्स देखिए, इसको इस तरह से हम काट लेंगे, साफ़ कर लेंगे अच्छे से। अगर आप चाहो तो इसको कद्दूकस भी कर सकते हो, ग्रेट कर सकते हो, बट मुझे थोड़ा पल्पी चाहिए चटनी, इसलिए मैंने पीसेस में काट लिए हैं। अगर आप कद्दूकस करोगे तो वो बिल्कुल अच्छे से गल जाएगा। तो दोस्तों ये देखिए, कढ़ाई में मैंने लिया है रिफाइंड ऑयल लगभग दो चम्मच, दो से तीन चम्मच, और उसमें डाल दिया है मैंने पाँच फ़ोरन, जिसे कहते हैं ना पाँच फ़ोरन, वही डाल दिया है। और ये है सूखी मिर्ची। तो फ्रेंड्स आप अपने हिसाब से तीखा कम या ज़्यादा कर सकते हो। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ तेज़ पत्ते, इससे जो फ्लेवर आएगा ना हमारी चटनी में, ज़बरदस्त फ्लेवर आएगा। तो फ्रेंड्स आप अलग से चाहो तो इसमें आधी चम्मच और सौंफ डाल सकते हो एक्स्ट्रा से। तो देखिए अब जब इसमें से खुशबू आने लग गया, ये पक गया, तब मैंने इसमें डाल दिया है आम और इसको अब हम थोड़ा सा चला देंगे। और देखिए कढ़ाई मेरी बिल्कुल गर्म हो गई थी, तो इसमें से पूरा धुआं निकलने लग गया है बाहर, बट ये अच्छे से पक जाएगा अभी फटाफट। और अब हम इसमें डाल देंगे नमक। तो नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दीजिएगा। मेरा जो ये आम था ना, थोड़ा खट्टा था ज़्यादा, तो इसलिए मैंने इसमें थोड़ा ज़्यादा नमक डाला है। तो अब हमने इसमें डाल दिया है नमक, और अगर आप चाहें तो अभी मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं, बट मैंने मिर्च पाउडर नहीं डाला है क्योंकि मेरी जो सूखी मिर्ची है ना काफ़ी तीखी थी। तो ढक्कन लगा के देखिए पाँच मिनट में ही हमारा आम देखिए किस तरह से गल गया है, और kaccha aam है ना जो ये फटाफट से गल जाता है। तो इसको मैं अच्छे से थोड़े करछी से मिला रही हूँ ताकि ये थोड़ा पल्प पल्प रहे, इसमें बिल्कुल गल भी ना जाए। तो वो मतलब मेरे को वैसा ज़्यादा पसंद है। आप ग्रेट कर सकते हो या फिर आ, इस तरह से भी आप काट कर बना सकते हो, गल तो जाएगा पर ग्रेट करोगे तो और जल्दी ज़्यादा ये पक जाएगा। तो फ्रेंड्स ये देखिए अब मैंने इसमें दोबारा से लगा दिया है ढक्कन, और ये है गुड़। आ, तो देखिए ये लगभग सौ डेढ़ सौ ग्राम होगा, सौ ग्राम तो होगा ही। तो इसको अब हम क्या करेंगे, चाकू की मदद से इस तरह से काट लेंगे। अगर आप चाहो तो मार्केट में आपको इसका पाउडर भी मिल जाएगा, बट मेरे पास ये अवेलेबल था तो मैंने इसी को इस तरह से काट लिया, और ये भी कढ़ाई में डालते ही गल जाएगा। और अगर आप चाहें तो गुड़ की जगह चीनी का भी यूज़ कर सकते हैं। तो गुड़ का टेस्ट अलग ही आता है, कुछ बहुत ज़्यादा टेस्टी। तो अब हम देखिए इसको डालते ही ये मतलब गलना स्टार्ट हो जाता है, जैसे कि आप सभी को पता है। तो देखिए अब मैं इसको अच्छे से आम में मिक्स कर रही हूँ, और कैमरा बहुत ज़्यादा हिल रहा है क्योंकि एक हाथ से मैंने फ़ोन पकड़ के रखा है, सॉरी फ़ोन से <laughs> वीडियो बनाती हूँ तो इसीलिए थोड़ा हिल रहा है, प्लीज़ बुरा मत मानिएगा। तो अब देखिए इसको अच्छे से हमने मिक्स कर लिया है और अब मैं इसमें थोड़ा सा डाल रही हूँ हल्दी पाउडर। आप चाहें तो हल्दी स्किप भी कर सकते हैं, बट मैंने थोड़ा सा डाल दिया है, कलर मतलब थोड़ा अच्छा आ जाएगा इसीलिए। और गुड़ से तो वैसे भी बहुत ही सुपर्ब कलर आ जाता है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स ये ना मतलब इतनी टेस्टी बनती है ना ये चटनी, मेरे बच्चों को तो बहुत ज़्यादा पसंद है। आप रोटी पराठे चावल के साथ भी इसको खा सकते हो, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो देखिए बात करते करते हमारा गुड़ गल भी गया है और मैंने उसमें अब लगा दिया था ढक्कन। ढक्कन लगा के तीन मिनट के बाद बस दो से तीन मिनट में देखिए ये किस तरह से गल चुका है हमारा गुड़ और आम दोनों मिक्स हो चुके हैं बहुत ही अच्छे से। तो फ्रेंड्स फ्लेम को हमें मीडियम में ही रखना है, हाई नहीं करना है। तो ये मीडियम में बहुत अच्छे से गल जाता है, पक जाता है। तो देखिए कितना सुंदर लग रहा है देखने में। और ये हाँ, और एक बात, हम इसको स्टोर भी करके रख सकते हैं, फ्रिज में आप रख सकते हो। ये लगभग हफ्ते भर रह जाता है अगर आप इसको अच्छे से पका लेंगे तो। तो फ्रेंड्स देखिए काफ़ी जल्दी जल्दी बनने वाली ये झटपट बनने वाली चटनी है। आप में से बहुत किसी को आता होगा इसको बनाना, और पर मैं इस तरह से बनाती हूँ तो मैंने इसी तरह से वीडियो शेयर किया है फ्रेंड्स। तो देखिए हमारी चटनी बनकर तैयार हो गई है। अब मैंने इसको प्लेट में डाल दिया है, जो देखने में कितनी टेस्टी लग रही है, इतनी सुंदर। और सच बोलूँ मैं तो बस इसको ऐसे भी खा लेती हूँ, मुझे चावल रोटी की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो फ्रेंड्स आपको ये हमारी आज चटनी की जो रेसिपी है कैसी लगी है प्लीज़ बताइएगा कमेंट करके। और हाँ, आप भी ज़रूर इसको ट्राई कीजिएगा। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जल्द ही मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye, thank you so much for watching.